कक्षा नवम, विषय-संस्कृत, पाठ द्वितीय, स्वर्णकाक, भाग-2, तिथि 27/04/2020, दिन सोमवार। मैं आचार्य सत्यप्रकाश झा। स्वर्णकाक के अगले गद्यांश का मैं पाठन कर रहा हूँ। आप लोग शांत चित्त होकर सुनने का प्रयास कीजिए। आगे की कथा इस प्रकार है। चिरकालम भवने चित्र विचित्र वस्तूनि संजितानि दृष्ट्वा सा विस्मयं गता। जब वह उस स्वर्णकाक के भवन में पहुंची थी बालिका, तो जब भवन के अंदर में बहुत देर तक, चिरकालम बहुत देर तक भवन के अंदर में रही, तो वहां पर चित्र विचित्र विविध प्रकार के चित्र चित्रित वस्तु को सजा हुआ इस प्रकार देखा जो वह आश्चर्यचकित हो गया गई। श्रांताम ताबिलोक काकः प्राह। इस तरह जब उस बालिका की यह दशा को स्वर्ण कौवा ने देखा तो उन्होंने कहा, श्रांताम, तुम बहुत थकी हुई लग रही हो। प्राह बोला, पूर्वं लघु प्रातराशः क्रियताम। पहले लघु प्रातराशः मतलब लघु मतलब कम, प्रातराशः मतलब सुबह का नाश्ता करो। वद त्वं स्वर्णस्थल्यां भोजनं करिष्यसि किं वा रजत ताम्रस्थाल्यां मेवा ताम्रस्थाल्यां। फिर उनसे प्रश्न पूछते हैं स्वर्णकाक, जो तुम किस बर्तन में नाश्ता करेगी, सोने की थाली में, चांदी की थाली में या तांबे की थाली में। बालिका व्याजहार, बालिका बोली, ताम्रस्थाल्यामेवाहं निर्धना भोजनं करिष्यामि। बालिका बोली जो मैं तांबे की थाली में ही नाश्ता करूंगी, क्योंकि मैं निर्धन माता की गरीब अर्थात निर्धन लड़की हूँ, इसलिए मुझे सोने की थाली नहीं चाहिए।
तदा
बिस्कुट से
तदा सा कन्या चाश्चर्यचकिता संजाता यदा स्वर्णकाकेन स्वर्णस्थाल्यां भोजनं परिवेशितम्। तदा तब वह कौवा उस बालिका के लिए, सा मतलब वह स्त्रीलिंग है इसलिए सहसा सह पुल्लिंग में और स्त्रीलिंग में सा का प्रयोग होता है। तो सा कन्या उस बा, बालिका के लिए यहाँ कन्या शब्द है, वह बालिका आश्चर्यचकित हो गई क्योंकि स्वर्ण कौवा ने उनके लिए स्वर्ण की थाली में सुबह का नाश्ता परोस कर उनके सामने लाई। नैतादृक् सुस्वादु भोजनम अद्यावधि बालिका खादितवती। इतना सुंदर भोजन बालिका अपने जीवन में कभी नहीं खाई थी, जिस सुंदर भोजन को स्वर्णकाक ने उस बालिका को खिलाई। काको ब्रूते बालिके, कौवा बोला बालिके लड़की, अहम इच्छामि यत्त्वं सर्वदा च अत्रैव तिष्ठति, परं माता वर्तते चेकाकिनी। कौवा बोल रहे हैं जो मेरी इच्छा है कि तुम सर्वदा सभी समय यहीं पर रहो, लेकिन तुम्हारी माता अकेली है। त्वं शीघ्रमेव स्वगृहं गच्छ, इसलिए तुम शीघ्र ही अपने घर जाओ। इत्युक्त्वा काकः कक्षाभ्यन्तरात्तिस्रो मंजूषा निश्चार्यतां प्रत्यवदत्। उसके बाद कौवा ने उन लोगों के लिए अपने कक्ष अर्थात रूम कमरा से तीन मंजूषा, तीन पेटी ला करके उनके सामने बोली, बालिके यथेच्छम गृहाण मंजूषाम एकाम। तीनों पेटी को दिखा करके कही जो तुम हे बालिके, तुम किसी एक पेटी को ले जा सकती हो अपने घर। लघुतमा मंजूषाम प्रगृह्य बालिकाम कथितमियदेव मदीय तंडुलानाम मूल्यम। छोटी पेटी को देखते हुए वह बालिका अपने आत्म मंथन करने लगी कि यह छोटी पेटी जो है यह मेरे चावल के मूल्य के बराबर है, इसलिए मैं इस छोटी पेटी को ही ले जा रही हूँ। गृहमागत्य तया मंजूषा समुद्घटिता। जब घर आई वह बालिका और पेटी को समुद्घटिता, पेटी को खोली, तस्याम महाहरणानि हीरकानि सांप्रहसिता तद्धिनद्धिका च संजाता। जब इस प्रकार उस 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 पेटी को देखा तो वह आश्चर्यचकित रह गई, क्योंकि उसमें हीरे से सजा हुआ वह पेटी थी और उसका समय जो है वह खुशी से बीतने लगा और वह मन में मन ही मन खुशी होकर कहने लगी कि मैं अब अमीर बन गई हूँ। देखिए इस कहानी में क्या रस है। अब आगे शब्द गृह कार्य के अंतर्गत शब्दार्था है। विलोक्य दृष्ट्वा देखकर, प्राह उवाच कहा, प्रातराशः कल्यवर्तः सुबह का नाश्ता, व्याजहार और कथयत कहा, परिवेशितम परिवेशनम कृतम परोसा गया, महाहरणानि बहुमूल्यानि बहुमूल्य। इस प्रकार इस पाठ में एक तरह जहाँ गरीबी की मजाक है तो दूसरी तरह गरीबी में आदमी स्वावलंबन कैसे जीवन जीता है और स्वाभिमान से समझौता नहीं करता है। इसी स्वाभिमानी यह बालिका है। शेष आगे की कथा में, आगे की गद्यांश में फिर आप लोग को बताएंगे। इति शुभम।